ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस की सरकार, कमलनाथ की सरकार लेकर के उड़ गए और लैंड करे बीजेपी के अंदर। और बीजेपी में लैंड करते ही शिवराज सिंह चौहान की सरकार बनवा दी और बीजेपी ने उनको उड्डयन मंत्री बना दिया। लेकिन इस बार ज्योतिरादित्य सिंधिया की उड़ान वो दोबारा से मध्य प्रदेश की तरफ़ है और सामने है शिवराज सिंह चौहान, जिनकी सरकार उन्होंने बनवाई थी। इस बार बताया जा रहा है कि उन्हीं के शिवराज सिंह चौहान को वो दिल्ली भेज रहे हैं और खुद दिल्ली से मध्य प्रदेश आ रहे हैं। ये खबरें निकल करके सामने आ रही है और न केवल खबरें निकल करके सामने आ रही, कुछ वीडियो निकल के सामने आई है। वो वीडियो भी इस बात पर मोहर लगा रही है कि कैसे मध्य प्रदेश की राजनीति करवट लेने जा रही है। अब सरकार बनेगी नहीं बनेगी वो तो एक अलग विषय है, लेकिन मध्य प्रदेश की बीजेपी के अंदर बहुत कुछ बदल रहा है। अब सवाल यह उठता है कि बीजेपी को आखिरकार ऐसा क्या पड़ा है कि जुम्मा जुम्मा चार दिन पहले, जुम्मा जुम्मा चार दिन पहले, कुछ एक महीने पहले जो है वो ज्योतिरादित्य सिंधिया आए थे और सिंधिया को अब मुख्यमंत्री का फेस बना दें। ऐसा बीजेपी के अंदर कौन सा अकाल पड़ गया है नेताओं का? बीजेपी के अंदर तो बहुत सारे नेता हैं, खुद नरोत्तम मिश्रा गृह मंत्री, वो खूब बयानबाजी करके खूब सुर्खियों में रहते हैं। फिर आखिरकार उनको क्यों नहीं, और बीजेपी के कई सारे कद्दावर नेता उनको क्यों नहीं, सिंधिया को ही क्यों? इसके पीछे भी एक गणित है, वो गणित भी मैं आपको बताऊँगा और उस गणित के जरिए एक कांटे से बीजेपी दो शिकार करना चाह रही है, क्या है वो भी मैं आपको बताऊँगा। दरअसल पहले खबर पर मैं आता हूं, ये जरा एक वीडियो देखिए आप, वीडियो देखिए। अनुराग अमिताभ एक वरिष्ठ पत्रकार है, इन्होंने वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा है, भले ही मामा थे मगर ग्वालियर चंबल में जय जय महाराज की। अब देखिए ग्वालियर के अंदर जो है वो शिवराज सिंह चौहान और ज्योतिरादित्य सिंधिया दोनों एक साथ में थे। मामा को लेकर के, मामा शिवराज सिंह चौहान को लेकर के वहां पर जो बीजेपी के समर्थक खड़े थे, बीजेपी के नेता खड़े थे, एक बार हल्के हल्के जो है मामा की थोड़ी थोड़ी बात सुनाई देती है और उसके बाद में जोर का जयकारा लगता है महाराज के नाम का। और महाराज वो आगे चल करके शिवराज सिंह चौहान जैसे ही थोड़ा सा ऐसे ऐसे करके आगे निकलते हैं, ऐसे ऐसे करके आगे निकलते हैं और उसके बाद फिर पीछे से लंबा हाथ उठता है ज्योतिरादित्य सिंधिया का और वो वहां पर जो है अपने समर्थकों को हाथ हिलाते हैं। देखिए राजनीति के अंदर कैसे जो है वो अपने से बड़े नेता के सामने अपनी नारेबाजी करवाई जा रही है और यहीं से जो है वो खबरों को हवा भी मिल रही है। सिंधिया का जवाब क्या आया सीएम फेस के ऊपर, वो भी मैं आपको बताता हूं, ये वीडियो आप देखिए।
शर्मा प्रदेश अध्यक्ष सभी तीनों।
एक वीडियो मैं आपको और दिखाता हूँ, एक वीडियो और देखिए आप, और कैसे मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान के मंत्री वो सिंधिया के पैरों में पड़ रहे हैं, और कैसे पड़ रहे हैं, पैरों में केवल छुआ भर नहीं, लेट गए साहब। वीडियो है वो आप देखिएगा। कासिफ काकवी लिखते हैं कि मिलिए मध्य प्रदेश के ऊर्जावान मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर से, भले ही आदमी है, भले, बहुत भले आदमी हैं, कभी बोझा ढो लेते हैं, कभी नाली में कुदाल लेकर कूद जाते हैं, कभी अपनी सरकार में रोड ना बनने पर चप्पल त्याग देते हैं, फिर रेस्ट हाउस में चप्पल के साथ पाए भी जाते हैं। आप देखिएगा जरा इनकी वीडियो में आपको दिखाता हूं। अनुराग ने लिखा है, ना रियासत है ना ताज है, फिर भी महाराज है। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के चरणों में बेहद ऊर्जा के साथ साष्टांग गिरे हुए दिखाई दे रहे हैं मध्य प्रदेश के एमपी के ऊर्जा मंत्री। जरा वीडियो आप देखिए और ये वीडियो देखिए किस तरह से मध्य प्रदेश की राजनीति के अंदर जो है वो सिंधिया के कद को बढ़ाया जा रहा है। और फिर मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार इसके पीछे की वजह क्या है।
मैं हाँ, तालियों से हमारे नेता प्रद्युमन सिंह जी का स्वागत करें। ये जो आयोजन है इसकी सारा जो हमारे को आशीर्वाद है उनके द्वारा ही प्राप्त हुआ है। इतनी शानदार जो मैराथन है। मैं हाँ, तालियों से हमारे नेता प्रद्युमन सिंह जी का स्वागत करें। ये जो आयोजन है इसकी सारा जो हमारे को आशीर्वाद है उनके द्वारा ही प्राप्त हुआ है। इतनी शानदार जो मैराथन है।
अब इसके पीछे वजह क्या है, क्यों आखिरकार बीजेपी के नेता सिंधिया के कद को जो है वो हवा दे रहे हैं। सिंधिया से पूछा भी गया मुख्यमंत्री को लेकर के, उन्होंने, उनका क्या जवाब था वो मैं आपको आगे दिखाता हूं। लेकिन इसकी वजह जरा आप समझिए, इसकी वजह राजस्थान है। राजस्थान में सचिन पायलट है और बीजेपी को लगता है कि एक तीर से दो निशाने हो जाएंगे। एक तरफ जो है सिंधिया के नाम पर अगर कांग्रेस में यह हवा बना दी जाती है, भले ही मुख्यमंत्री का फेस बने ना बने, आखिरी समय तक बने या चुनाव के बाद बने या क्या हो क्या नहीं हो वो मालूम नहीं, लेकिन एक हवा बना दी जाए, और एक हवा बना दी जाए तो उससे फायदा यह होगा कि एक तो जो एंटी इनकम्बेंसी शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ है वो एंटी इनकम्बेंसी ये कहकर के कम हो जाएगी कि चलो शिवराज सिंह चौहान को जाने दो, अब सिंधिया को देखो, सिंधिया आ रहे हैं, ये कहकर के मध्य प्रदेश में जो है वो लाभ लेने की कोशिश है। और दूसरी, दूसरी जो है वो राजस्थान के अंदर सेंधमारी है, राजस्थान के अंदर सेंधमारी है और राजस्थान में फिर प्रेशर क्रिएट करवाया जाएगा सचिन पायलट के गुट के द्वारा अशोक गहलोत के ऊपर और कांग्रेस के ऊपर कि देखिए वहां पर तो जो है वो हमारे यहां से गए हुए को मुख्यमंत्री बना रहे हैं और आप, हमने जहां पर आपकी सरकार बनवाई, आप हमको ही मुख्यमंत्री नहीं बना रहे।
तो कैसे भगदड़ मचवा दी जाएगी और कैसे जो है वो कांग्रेस मध्य प्रदेश को संभालेगी या कांग्रेस जो है वो सचिन पायलट को राजस्थान के अंदर संभालेगी? और कैसे अगर सचिन पायलट को वहाँ पर प्रोजेक्ट कर देती है तो फिर कैसे गहलोत गुट को संभालेगी? यानी कैसे न कैसे करके बीजेपी अपनी ही राजनीति के अंदर कांग्रेस को उलझाना चाहती है। और शायद इसीलिए सिंधिया के नाम को जो है वो आगे किया जा रहा है, सामने लाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि सब सिंधिया को देखिए। लेकिन सिंधिया से जब ये सवाल पूछा गया कि मंत्री के ऊपर क्या बोलेंगे, मंत्री पद के ऊपर क्या बोलेंगे, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ क्या कुछ चल रहा है। मध्य मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री की रेस में है ज्योतिरादित्य सिंधिया। सिंधिया ने दिया ये जवाब, ये खबर छपी थी अभी फरवरी के अंदर, अभी पंद्रह बीस दिन पहले, अभी महीने भर पहले। और इसमें जो है वो जवाब सुनिए आप, जवाब क्या दिया था इन्होंने। इनका जवाब है, सिंधिया ने जवाब दिया इसको लेकर के कि हमारे जो मुख्यमंत्री हैं, हमारे मुख्यमंत्री अभी शिवराज सिंह चौहान हैं और शिवराज सिंह चौहान को ही हम अपना मुख्यमंत्री मानते हैं। और उन्होंने साफ कर दिया कि राजनीति हमारे लिए जनसेवा का माध्यम है, हमारे लिए पिताजी और अम, आजी अम्मा के अतीत को हमने देखा है और वो जिन्होंने देखा है वो जानते हैं कि हमारा लक्ष्य सेवा है। तो शिवराज सिंह चौहान जो है उनको अपना मुख्यमंत्री बता रहे हैं, उन्हीं को अपना नेता बता रहे हैं। लेकिन राजनीति में कौन किसका कब तक नेता रहता है और राजनीति के अंदर कौन किसके नेता से जो है विदाई लेता है और कौन किसकी गद्दी पर बैठाता है और कौन किसको किसी की गद्दी पर बैठा करके उसी की गद्दी पर बैठ जाता है। ये राजस्थान से होता हुआ कैसे जो है वो बाईपास तैयार करवाया जा रहा है मध्य प्रदेश के अंदर, स्थिति बड़ी रोचक है। तो बहरहाल क्या कुछ होगा क्या कुछ नहीं होगा, लेकिन यह है धुआँ जरूर उठने लग गया है और चुनाव से पहले धुआँ जो है उठा करके तैयार करवाया जा रहा है कि देखिए कांग्रेस को उसी के खेल में जो है मात देने की तैयारी होगी और उसी के मोहरों के द्वारा मारी तैयारी होगी। बहरहाल इसमें कौन कितना कामयाब हो पाएगा, या शिवराज सिंह चौहान वो खुद दिल्ली आना भी चाहेंगे या शिवराज सिंह चौहान अंदर खाने बगावत करवा देंगे, क्योंकि शिवराज सिंह चौहान को आप ये नहीं मान सकते हैं कि जैसे आसानी से गुजरात में हो गया मुख्यमंत्री का चेहरा बदल दिया, सरकार बदल दी, उत्तराखंड में हो गया मुख्यमंत्री आए दिन बदल दिए, ऐसे आप शिवराज सिंह चौहान के कद को कमतर नहीं आप सकते हैं। पंद्रह साल से वो मुख्यमंत्री हैं, मालूम है कि कौन कौन कहां कहां पर कौन कौन सा वर्कर है, कौन कौन सा नेता कहां कहां पर काम करता है, एक एक विधानसभा के अंदर मालूम है। तो शिवराज सिंह चौहान इतनी आसानी से साइड में हो जाएंगे, इस बात को लेकर भी संशय है। और क्या बीजेपी जो चाल चल रही है उस चाल में उसको नुकसान ज्यादा फायदा कम होगा, यह भी बड़ा सवाल है। तो बहरहाल आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले सीधे आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।